CCA की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
वोट तो पहली बार किए थे मोदी को वोट।
अच्छा।
जब कह कह रहे कि एक लाख पाँच पंद्रह लाख देंगे और ये ये करेंगे, कुछ करबे न भए, दूसरी बार से अखिलेश के देने लगे।
ये जाति धर्म मंदिर मंदिर मस्जिद ये सब न देखते हुए अपने आप चुनाव कीजिए।
हमारा ये कहना है कि प्रधानमंत्री जी झूठ पे झूठ चुनाव जीतने के लिए सब बोल रहे हैं, खाली उनको हिंदू मुसलमान करके वोट ले लिए और दस साल से सरकार चला रहे हैं।
तो हम यही समझ रहे हैं कि जो हमारा पीडीए परिवार है आदरणीय अखिलेश यादव जी का, वही हम लोग विचार पे खरे उतरेंगे सभी समाज को।
काला धन निखारने के चक्कर में गरीब दुखिया को पेट में लात मार दिए।
चाहते हैं बच्चों लिए जो आप पढ़ रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, नौकरी पाए जाए सरकारी, और माई बाप को सेवा करें। कोई नहीं कहा वो मोदी जी तो और नाश कर देना।
सुई लगा दिए देश का बीमारी फैल गई बा, डॉक्टर बैठ के मनाई देत बा।
कुछ नहीं किए हैं, बस सिर्फ राम मंदिर अकेले बनवा दिए हैं, वो भी अच्छा राम मंदिर बनवाएं, एक भी गरीब आदमी वहाँ पर दिखा नहीं दिखाना है।
चार सौ पर नहीं हो रहा,
दो सौ पर मुश्किल है उनको।
पिछली बार इन्हीं को किए थे, पिछली बार उसके पिछली बार भी इन्हीं को किए जी, बीजेपी को, लेकिन बट अब हाँ बट अब नहीं करना है, क्योंकि देख लिया कोई अवसर ही नहीं है।
इन्हीं को मतलब बीजेपी नहीं CCA में आपका स्वागत है। हम अभी यूपी की ऐतिहासिक लोकसभा सीट फूलपुर पर हैं। फूलपुर जहां से देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित jawaharlal nehru इसी सीट से उन्नीस सौ बावन में अपना चुनाव जीते थे। राजनीतिक रूप से ये फूलपुर जो इलाहाबाद ज़िले में ही आता है, बहुत एक या प्रयागराज ज़िला नाम पड़ गया है, लेकिन बहुत एक ऐतिहासिक सीट है राजनीतिक रूप से। दोनों इलाहाबाद सीट और फूलपुर सीट, बड़े बड़े यहाँ से दिग्गज नेता चुनाव भी लड़े हैं। वीपी सिंह जी भी यहाँ से जीते थे। और बगल में जो इलाहाबाद की सीट है, बसपा के संस्थापक मान्यवर कांशीराम साहब भी यहीं से अपना चुनाव लड़े थे। तो एक बहुत यहाँ पर ये एक ऐतिहासिक सीट है, राजनीतिक कहीं ना कहीं एक गढ़ रहा है। अभी हम यहाँ पर परियापर गांव में हैं। इस सीट से इस बार जो मुख्य तीन उम्मीदवार हैं वो आ, सपा से अमरनाथ सिंह मौर्य जी हैं, भाजपा से प्रवीण पटेल जी हैं और बसपा से जगन्नाथ पाल जी हैं। मज़े की बात यह है कि तीनों जो बड़े नेता हैं, तीनों ही उन सब के राजनीतिक करियर कहीं ना कहीं बसपा में ही शुरू हुए थे। दोनों जो बाकी पार्टियों के भी जो उम्मीदवार हैं, सपा और भाजपा के। आ, इस सीट पर प्रयापार में, फूलपुर में यहाँ लगभग दो से ढाई लाख यादव वोटर हैं। निर्णायक स्थिति में होते हैं इनके वोट इस सीट पर। हम अभी परियापर में हैं जो मुख्य रूप से एक यादव समाज का गांव है। कई लोग हमारे साथ यहाँ पर हैं, आइए पता करते हैं क्या राजनीतिक रुझान है। जी बाबूजी नमस्कार।
नमस्कार भाई साहब।
बाबूजी, चुनाव आ रहे हैं, है ना?
हाँ, आ गया है चुनाव।
अब तो आ ही गया है।
हाँ, आ ही गया है।
तो ये बताइए, आप क्या करते हैं, किसान हैं आप?
किसान है।
बाबूजी ये बताइए, पिछले दस साल कैसे रहे हैं आप लोग किसानों के लिए?
दस साल में प्रधानमंत्री जी दो हज़ार रुपये दे करके सारा रात दिन खेत की रखवाली करो,
आवारा पशु की बात कर।
आवारा पशु की रखवाली करो।
हम्म बहुत बहुत दिक्कत है।
बहुत ज़्यादा दिक्कत हो गई है, यहाँ तक कि हमने छः छः बीघे ज़मीन अपनी परती छोड़ रखा है जब से प्रधानमंत्री जी आए हैं।
हम्म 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 हम्म
हाँ, जब से आए हैं तब से छः छः बीघे ज़मीन परती पड़ी हुई है।
अच्छा, इतना बुरा मतलब यहाँ से।
हाँ, इतना बुरा हाल है।
हम्म
पूरा किसान सारी रात अपने खेतों पे बैठा रहता है, पूरी पूरी रात, और ड्यूटी लगाता है।
हम्म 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 ये दुख जो है, आप अगर CCA के साथ चल रहे हैं, किसानों का किसी भी जाति के हो, ये दुख पश्चिम uttarpardesh से लेकर यहाँ तक हर किसान का दुख है। गौरक्षा के नाम पर राजनीति तो हो गई, लेकिन किसानों पर जो उसका असर हुआ उस पर कभी सोचा नहीं गया सरकार के द्वारा। गौशाला के लिए बजट भी बहुत रिलीज होता है, लेकिन वो गौशाला क्या काम कर रही है किसी को नहीं पता, क्योंकि सारा आवारा पशु जाकर यहाँ पर फसलें बर्बाद कर रहे हैं। तो बाबूजी ये बताइए, फिर वोट इस बार क्या सोच रहे हैं, चुनाव आने वाला है।
इंडिया गठबंधन को वोट देना चाहते हैं हम लोग।
अच्छा, लेकिन ये सब बताइए कि पिछली बार यहाँ से ऐसा क्या हुआ था, क्योंकि बड़े मार्जिन से यहाँ पर भाजपा जीती थी बाबूजी।
हाँ
हाँ जी।
हाँ हाँ, ठीक जीती थी, लेकिन अब की बार ऐसा नहीं है।
हम्म हम्म
अब की बार अमरनाथ मौर्य जी कैंडिडेट हैं।
हम्म
हाँ, ये वोट देंगे लोग, दे रहे हैं।
लोग देंगे वोट, दे रहे हैं।
हाँ, दे रहे हैं,
हम्म हम्म
अच्छे वोटों से जीतेंगे अमरनाथ जी।
बाबूजी अच्छा चलिए, कुछ नौजवान भी यहाँ खड़े हैं। नमस्कार, क्या नाम है?
बलबीर यादव नाम है।
बलबीर, क्या करते हो?
जी पढ़ाई करते हैं तो बी ए में।
कौन से, क्या पढ़ रहे हो? बीओ में हूँ। तो ये बताओ बलबीर, उम्मीद है कि इस बार आ, आ, कुछ सरकारी नौकरियां खुल रही हैं आसपास आपके गांव में लगी हैं पिछले सात आठ सालों में सरकारी नौकरियां बच्चों?
जी सात आठ साल में तो कोई नौकरी हमें गाँव में नहीं मिली है, लेकिन सरकार चेंज होगी तो इस साल उम्मीद है।
हम्म हम्म पेपर लीक हुआ, उससे कितना नुकसान हुआ आपके गांव में? लोगों ने अप्लाई किया था?
बहुत लोगों ने किया था अप्लाई मेरे गाँव में,
हम्म कांस्टेबल के लिए जो। अच्छा, आपकी कितनी उम्र हो गई बलबीर?
कांस्टेबल ही किया था। जी पच्चीस साल उम्र मेरी।
पच्चीस साल। तो दूसरी बार वोट डाल रहे हैं लोकसभा में?
जी दूसरी बार।
पहली बार कहाँ डाले थे?
पर पहली बार भी हम पंधारी यादव डाले थे,
अच्छा, और इस बार
इस बार अमरनाथ मौर्य डालेंगे।
मतलब सपा गठबंधन पर जाएंगे।
सपा गठबंधन पर।
अब कह रहे हैं कि अब तो मोदी जी ये तक कह गए चुनाव अपने प्रचार में, और थोड़ा हमको भी कुंठा होती है सुनकर, क्योंकि वो प्रधानमंत्री किसी एक धर्म जाति के तो नहीं है, सभी के प्रधानमंत्री हैं। जब ऐसा भाषण देते हैं तो हमको भी कुंठा होती है। लेकिन वो कह रहे हैं कि ओबीसी और एससी एसटी का आरक्षण ख़त्म करके मुसलमानों को दे देंगे आरक्षण इंडिया गठबंधन उल्टा।
ऐसा कुछ नहीं है।
ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है।
ऐसा कुछ नहीं है। हम्म बाबूजी आपका क्या कहना है?
हमारा ये कहना है कि प्रधानमंत्री जी झूठ पे झूठ चुनाव जीतने के लिए सब बोल रहे हैं, खाली उनको हिंदू मुसलमान करके वोट ले लिए और दस साल से सरकार चला रहे हैं।
हम्म हम्म
पेपर भर्ती की बात बताएं बच्चों की, हमारे भी बच्चा भर्ती के लिए फॉर्म डाला था, हर बार तो इनकी पेपर लीक होते हैं,
हम्म। बहुत दिक्कत हुई है बाबूजी, वो तो इस बार पूरे हर जगह नाराज़गी है उसको लेकर।
बहुत ज़्यादा दिक्कत हुई।
लेकिन ये बताइए, ये जो कह रहे हैं कि किसान सम्मान निधि आती है, महीने के पाँच सौ रुपये बन जाते हैं, उससे जो नुकसान हो रहा है या जो राशन मिल रहा है उससे भरपाई हो पा रही है जो नुकसान हो रहा है?
कुछ नहीं, पाँच किलो राशन दे खेत में दो कुंटल खिलवा रहे हैं हम लोग।
बहुत दिक्कत है। आइए हाँ
राशन बल्कि बंद कर दे, जानवर अपना इकट्ठा कर ले ये।
कर लेंगे, ठीक।
हाँ।
चलिए, यहाँ कुछ और नौजवान हैं। क्या नाम हुआ आपका?
जी जितेंद्र यादव।
जोर से बोलिए।
जितेंद्र यादव।
जितेंद्र, क्या करते हो?
सर मैं पढ़ाई करता हूँ इलाहाबाद इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में, बीए का छात्र हूँ और बीए का।
अरे वेरी गुड। किसका? बीए का।
और आपके माध्यम से मैं हिंदुस्तान के जन जन को बस यही आश्वासन देना चाहता हूँ कि आप अपने बच्चों को भविष्य के लिए और अपने लिए सही जगह पर मतदान करें, सोच समझ कर करें और ये जाति धर्म मंदिर मंदिर मस्जिद ये सब न देखते हुए अपने आप चुनाव कीजिए, मतदान कीजिए।
हम्म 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 हम्म। चलिए, ये बहुत अच्छी बात बोली है आपने कि हमको भी लगता है कि चुनाव के असली मुद्दे यही होते हैं जो बाबूजी कह रहे थे कि भाई खेत बर्बाद हो रहे हैं, मजदूरों के सवाल होते हैं, नौजवानों के रोज़गार के सवाल होते हैं, मंदिर मस्जिद जात धर्म नहीं होना चाहिए चुनाव में। इसलिए हमने भी कहा कुंठा होती है जब प्रधानमंत्री जी ऐसा भाषण देते हैं। लेकिन ये बताइए कि नौजवान 19 में अलग अलग जातियों के हम देखे थे, नौजवान 19 में काफ़ी हद तक मोदी जी की तरफ गए थे। यहाँ पर भी यादव समाज में भी कोई टूट हुई थी, क्या वो आपने देखा था अपने अंदर वो टूट 19 में होते हुए?
देखिए, जो मोदी जी ने लालसाएँ दिया था, आश्वासन दिया था, उस पर वो खरे नहीं उतरे हैं अब।
हम्म हम्म हम्म
इसीलिए पिछली बार उनके ऊपर मतदान किए थे लोग, लेकिन अब सब लोग जान गए हैं, जागरूक हो गए हैं, अब मतदान उनके पक्ष में नहीं होगा, इंडिया गठबंधन के पक्ष में मतदान होगा।
हाँ हाँ नहीं, इंडिया गठबंधन के पक्ष में।
जी।
हाँ, आप बताइए, आप नौजवान हैं, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी जाते हैं, आपके बाकी स्टूडेंट्स क्या कह रहे हैं वहाँ के?
जी सर, जहाँ तक मसला ये है कि हम लोग और जहाँ तक ये होत मतलब होता है कि वोट मतलब कहाँ किया जाए, कहाँ कराया जाए, ये जहाँ तक होता है कि हम लोग सोचते हैं कि मतदान जो है इंडिया गठबंधन ही किया जाए, किया जाए, क्योंकि ये हमारा और हमारे आने वाले भविष्य को जो है देखते हुए हम लोग सोच रहे हैं कि मतदान उचित जगह किया जाए, इंडिया गठबंधन पर।
हम्म हम्म हम्म। ये बताइए, पिछली बार कहाँ वोट किया था?
सर पिछली बार भी नहीं कर पाए थे, बीस साल हुआ है।
अच्छा, बीस। अच्छा, तो चलिए, लोकतंत्र के, हाँ, लोकतंत्र के मेले में आपका स्वागत है।
फर्स्ट बार मतदान करेंगे।
आपका क्या नाम है?
अंश यादव।
अंश, क्या करते हो?
हम मोबाइल शॉप दुकान खोले हैं।
ये अपनी दुकान है?
नहीं नहीं, आगे है, आगे।
आगे है। तो ये बताइए, आपकी दुकान है मोबाइल की, आपके जैसे जो छोटे व्यापारी हैं उनके लिए कैसे रहे हैं दस साल मोदी जी के सरकार में?
वो हमारे ख्याल से हम वही दुकान खोले थे अपना लास्ट सोलह में, तब तो इनकम बढ़िया था।
हम्म हम्म
उसके बाद नोटबंदी आई, तमाम समस्या आई, तो जिस हिसाब से हमारे प्रधानमंत्री जी वादा किए थे उस हिसाब से उस वादे पे खरे नहीं उतरे हमारे प्रधानमंत्री जी।
हम्म हम्म जो नोटबंदी या आपने कहा उसके बाद जी वो भी आया अपना लॉकडाउन भी आया और जीएसटी भी आया, उससे जो नुकसान हुआ था उससे क्या बिजनेस फिर से खड़ा पाया?
जीएसटी लॉकडाउन हो गया।
सॉफ्ट लोन्स वगैरह कुछ मिले हैं सरकार से?
नहीं, बहुत अभी नीचे चला गया है, बहुत नीचे चला गया।
अच्छा। हम्म।
तो हम यही समझ रहे हैं कि जो हमारा पीडीए परिवार है आदरणीय अखिलेश यादव जी का, वही हम लोग विचार पे खरे उतरेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
सभी समाज को बिना भेदभाव के सभी सभी को हम जोड़कर हमारा पीडीए ही परिवार पे वोट पड़ेगा।
हम्म। पिछड़ा दलित अल्पसंख्यक जिन्होंने कहा था कि सब एक साथ आइए इधर बात करते हैं, कुछ लोग आए हैं। जी नमस्कार भाई साहब, क्या नाम हुआ आपका?
नमस्कार नमस्कार। धारा सिंह।
धारा सिंह जी, क्या करते हैं आप?
दूध बेचते हैं दूध।
दूध बेचते हैं, ग्वाले हैं आप। बताइए, दूध बेच रहे हैं, बड़ा महत्वपूर्ण ये कारोबार है आपका।
मेहनत है ये है और का सेहत में ऐसे हो जाता है।
हम्म हम्म। कैसा रहा है धंधा दस साल?
अरे दस साल में तो सब गड़बड़ई है मामला, सब पूरा गड़बड़ई है।
अच्छा, क्या गड़बड़ हो गया? अच्छा, आप ये समझाइए, किसानों का जो नुकसान है वो तो नुकसान है, लेकिन क्योंकि आप ग्वाले हैं, आपके लिए तो ये बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, क्योंकि जो ये नया कटान पर इन्होंने सारी रोक लगा दी थी योगी सरकार ने, जिसकी वजह से अब बछड़ा हो जाए या कटड़ा हो जाए।
नहीं तो ओके तो और नुकसान हो गया है, पूरा खेत चड्डा होता है, कुल खेत चड्डा होता है, इस पर सप्लाई होत रही, खेत तो बचा रहत रहा के ताकई रात रात भर।
हाँ, वही हम पूछ रहे हैं। हम्म हम्म हम्म। तो आपका तो एक और भी जो एक आमदन का स्रोत था वो भी कट गया होगा इससे, जो पूरा।
तब का बिल्कुल कट गया है।
हम्म हम्म। कितना नुकसान हुआ है लगभग?
अरे पूरा जब खेत चड्डा होता है, पैदा नहीं होत बा तो नुकसान नहीं है।
हम्म। क्या सोच रहे हैं चुनाव में?
अब चुनाव में का सोचत है, हम तो सोचत है कि अखिलेश यादव आवे, जैसे पहले रहा वैसे होए, मोदी जी के बस के नहीं है।
ल- अच्छा, लोग कहते हैं कि अखिलेश यादव आ, जो उनके खिलाफ जो हैं, भाजपा अक्सर ये इल्ज़ाम लगाती है कि अखिलेश जी के समय पर कानून व्यवस्था बहुत ख़राब थी। आपका इस पर क्या कहना है?
कानून व्यवस्था खराब रही, अब कानून व्यवस्था का अच्छी हो गई है, हाँ अच्छी तो बहुत नहीं भैया है।
हाँ। हम्म हम्म
यह बरे कि जौन पहले होत रहा वह अब होता है।
हम्म। आ जाइए, मैं बाबूजी से भी बात कर लूँ ज़रा। अब थोड़ा इधर आ जाइए।
बात कही सबसे बात कही।
जी बाबूजी, लाल गमछा है, लाल गमछे का मतलब वही है जो हम समझ रहे हैं, ये बस रंग पसंद है?
नहीं नहीं भैया, हम तो समाजवादी पार्टी के हैं, पक्के हैं।
पक्के हैं।
अखिलेश यादव जिंदाबाद, जाना नहीं।
क्या नाम हुआ बाबूजी?
रामबरन यादव।
क्यों पसंद है? जातीय सवाल पर पसंद है या और कोई कारण?
नहीं नहीं नहीं, वो नेता अच्छा है, नेता ऐसा नेता भारतवर्ष में पैदा नहीं होगा।
नेता अच्छा है। हम्म, क्या पसंद आया अखिलेश जी में?
सब चीज़ हमको पसंद है।
अच्छा,
उनकी भाषा, उनका विकास, सब कुछ पसंद है हमको।
विकास क्या बढ़िया देखे उनके राज में?
सब चीज़ विकास देखे। उस समय इतना अच्छा सब धंधा चल रहा था, सब लोग अपने रोजी रोटी में लगे थे।
हम्म हम्म
कुछ ज़मीन काम हो जाता था, उसमें भी कुछ लोग लगे थे।
अब ये मोदी योगी सरकार में सब ख़त्म हो गया।
हम्म।
बस समझे न, बस अब कोई न न कहीं मर्डर कम हुआ है, न लूटपाट कम हुआ है, कहीं कुछ कम नहीं हुआ।
वो तो कह रहे हैं कि अब लड़की, अमित शाह ने आके भाषण दिया था कि अब यहाँ यूपी में लड़की रात को स्कूटी में गहने पहन के निकल सकती है।
ऐसा कहीं कुछ नहीं है, ऐसा कुछ हमारे लोग नहीं है।
अच्छा।
बारह बजे बारह बजे ही तो रोड सन्नाटा हो जाता है, समझे ना, कोई रात भर नहीं चल रहा है, टाइम से अपने आ रहे हैं जा रहे हैं, जैसे पहले था वैसे अब भी।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा, ये बताओ क्या नाम है आपका?
हमारा नाम अनिल है।
हाँ, अनिल जी, लाल गमछा पहने हैं, क्यों पहने हैं?
अनिल है। हाँ, सपा की निशानी है।
अरे सपा की वजह से पहने हैं, वही तो हम पूछ रहे हैं। तो अनिल जी करते क्या हैं? करते क्या हैं?
अड़तालीस।
हाँ, मजदूरी करते हैं।
अड़तालीस। हाँ,
अड़तालीस का मतलब नहीं समझे, थोड़ा सा
अड़तालीस उम्र है।
समझाइए थोड़ा।
उम्र है,
उम्र अड़तालीस है। अच्छा, तो ये बताइए, जब ये सरकार आई थी मोदी जी की तब आप अड़तीस साल के थे, अभी मजदूरी कर रहे हैं हम, अड़तीस से अब अड़तालीस साल के हो गए, दस साल मजदूरों के लिए कैसे रहे हैं? मजदूरी बढ़ी कुछ?
कुछ नहीं, वही भाव है, वही।
वही है। अच्छा।
हाँ, अब कुछ बढ़ी नहीं है। अब जैसे गरीब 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 दुखिया सहारा में जमा करते रहें, अब वो सब लिप्त हो गया साला।
एक हम्म हम्म
एक पैसा गरीब दुखिया को मिला नहीं, उसका तो बंद कर दिए।
हम्म हम्म
जितना जमा करे रहें दस हज़ार बीस हज़ार काट कपट के वो सब लिप्त हो गया।
हम्म
हाँ, सहारा वाला सब
किसी हाँ, सहारा वाला एक पैसा मिल नहीं रहा है।
नोटबंदी में। अच्छा, वो सहारा का जो पूरा फ्रॉड हुआ था बड़ा। हम्म
आ, सब खा के बैठ गए मोदी जी जब से आए।
हम्म
ये गरीब दुखिया काट काट के जमा करें, ये काला धन निखारने के चक्कर में गरीब दुखिया तो पेट में लात मार दिए।
आप वोट किए थे पहले भाजपा को?
हाँ, पहले किए थे, अब वो अगली बार।
कब किए थे? उन्नीस में।
हाँ हाँ,
अच्छा, तो बढ़िया रही दस साल पाँच साल।
कुछ बढ़िया नहीं।
राशन नहीं दिए वो?
ए राशन से का पेट भरेगा?
हम्म
राशन निरा राशन ही खाए के रहेंगे। हमको पहले ही बताइए आप लोग कि निरा पाँच किलो राशन दे दिया तो रा, राशन खाए के रहेंगे।
हम्म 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 क्या सोच रहे हैं इस बार, कहाँ वोट करेंगे?
अब आपके बदलाव सोच रहे हैं और पाँच साल दस साल इन्हों को रख लिया, आप दूसरे को रखेंगे।
अच्छा, उन, उन उन्नीस में क्या आप वो पहनते थे भगवा वाला गमछा?
भगवाला नहीं पहनते रहे।
हाँ,
अब जब हमारे साथ अन्याय हुआ था भाई, हम अपन भेष बदल दिया।
बदल दिए, पहले वो पहन। महंगाई से कितना दिक्कत हो रहा है?
महंगाई बहुत दिक्कत है। साढ़े चार
बच्चा लोग कितना है घर पे? चार ठो। क्या कर रहे हैं?
सब पढ़ रहे हैं।
पढ़ रहे हैं। स्कूल में है, कॉलेज में?
हाँ, कॉलेज में।
कॉलेज में है। कोई रोज़गार वगैरह दिख रहा है?
कुछ नहीं, रोजगार का है, सब पढ़ाई लिखाई कैसे घुमावा टहरावा और का है।
हम्म।
पढ़ लिख के अब इतना पढ़ाई क्यों न पाई कि भाई वो बन जाई कौनो। हाँ,
अच्छा, ये बताइए साहब, हाँ, आपसे बात करते हैं, क्या नाम हुआ जी?
ये।
राज बहादुर हमारा नाम है।
आपसे तो अभी अभी बात हुई थी, हाँ वही हुई थी।
हाँ, इंटरव्यू हो चुका है।
ये बताइए, नहीं इन तो कहा था आप बात करेंगे? नहीं, इन्होंने मना कर दिया ना, कह रहे हैं थोड़े जान पहचान के जानो मना। नहीं तो अच्छा ये बताइए बस, आप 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 भी थोड़ा सा हम ये समझना चाह रहे हैं कि इधर आसपास कोई सरकारी अस्पताल वगैरह है?
है, लेकिन डॉक्टर नहीं है, न कोई दवाई है, कुछ नहीं है, कोई सुधार नहीं, कोई सुधार नहीं है।
हम्म। कोई सुधार नहीं हुआ? हम्म। और सरकारी स्कूलों के क्या हाल रहे हैं?
सरकारी स्कूल आया राम गया राम में है, जैसे राम मंदिर इनका है उसी तरह इनका आया राम गया राम की स्कूल है।
अच्छा ये बताइए, इतना
उनको तो खाली हिंदू मुसलमान से मतलब है, हिंदू मुसलमान करके वोट हासिल कर लो और उसके बाद पाँच पाँच बार डंडा मार के चलाओ, ये है उनका।
हम्म। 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 हम्म।
हर जातियों को जाति में बांट दिया,
हम्म। तो पी तो पीडीए से जोड़ पाएंगे सबको फिर से?
यही है। हाँ हाँ, पीडीए से काफ़ी लोग जुड़ रहे हैं, लोगों को समझ में आ रहा है कि प्रधानमंत्री जी कितना क्या कहते हैं लफाजी बोलते हैं।
हम्म। हम्म।
हाँ।
रैया पर में कुछ यहाँ महिलाएं बैठी हैं, आइए इनसे भी बात करते हैं, समझते हैं क्या इस बार रुझान है। बे यहाँ से शुरू करें, आइए। नमस्ते माँ जी।
नमस्ते।
जी बताएं,
हाँ।
चुनाव आ रहा है, वोट कहाँ डालते हैं आप?
आप डालते हो तो केथप ठड़ा हो, केथप ठड़ा है।
हम्म। अच्छा माई, तो ये बताइए माता जी, कितना आपके गांव में कुछ काम हुआ है पिछले दस साल में? आसपास कोई काम हुआ है इधर?
कोई काम तो नहीं हो ना रे।
नहीं हुआ।
नहीं।
हम्म। किस तरह का काम आप चाहते हैं गांव में हो, बच्चों के लिए हो, आप लोग के लिए हो, महिलाओं के?
अब चाहते हैं बच्चों लिए जो आप पढ़ रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, नौकरी पाए जाए सरकारी, और माई बाप की सेवा करें, कमाएँ।
हम्म। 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 हम्म।
हाँ अब यह चाहिए और का चाहिए, आपन बनाए लें।
हम्म। हम्म। हम्म।
हाँ।
तो ये मोदी जी की सरकार दस साल रही है, कुछ काम हुआ है?
कोई नहीं का वो मोदी जी तो और नाश कर देना।
हम्म।
वही गल्ला दे रहा है।
एक न्यूट में के अघाई के हाँ एक न्यूट में केकर पेट भरी।
हाँ। हाँ जी। हाँ।
अब सबका काटी देता है, केहू को मिलत बा केहू को नहीं मिलत बा, तो कौन मोदी अच्छा काम करे हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा ये बताइए, मोदी जी कहते हैं हम अब सारी औरतों के घर पे गैस सिलेंडर दिलवाए हैं। हाँ, गैस सिलेंडर दिलवाए हैं।
हाँ हाँ हाँ।
हाँ, तो वो काम कैसा लगा?
एक कुर्सी लेता था नहीं
नहीं नहीं नहीं, कोई नहीं माँ जी, अरे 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 आप बैठे रहे, आप बैठे, अरे अरे अच्छा चल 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 चल, अरे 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 गलती कर दी हमने।
ए कुर्सी रोक जाए।
<laughs> अच्छा माँ जी बैठे रही, अरे तो सब उठ गए। तो अब ये बताइए, सिलेंडर से सबके घर आया क्या?
हाँ हाँ।
सिलेंडर आया, तो अब बताइए उस पर अब कितना उसको भर पा पा रहे हैं, नहीं भरवा पा रहे हैं, क्या स्थिति है?
अरे बारह सौ में भरान है, एक हजार में भरात हवे।
तेरह सौ में भरान है, तेरह सौ में भरान है।
हाँ। हाँ।
हाँ, जेकर नहीं भरा अपन कंडी पे खाना बनाता है, सब करत है।
हाँ। हाँ।
केहू पाए बा केहू पाए नहीं ने, इहो बात बा।
अच्छा,
हाँ,
तो भरवा पा रहे हैं अब?
अब हमारे पास है ही नहीं ना नहीं पचे कहाँ भरवावत है कि नहीं भरवावत।
है ये ही नहीं,
ये, ये नहीं पाए हैं।
नहीं।
नहीं पाए हैं। वो तो बोले सारी औरतों को हम दिए हैं।
अरे झूठा हैगा।
नहीं हम तो नहीं पाए।
बोले का है नहीं
नहीं नहीं ठीक है, मैं ही को नहीं।
सही है नहीं पाए।
झूठ झूठ का रहेगा। क्यों पाए क्यों नहीं पाए बा, क्यों को बना दी है क्यों को बिगाड़ दी है बा।
हाँ।
रातों रात नोटबंदी कई के
हाँ सब
अच्छा।
हाँ सुई लगा दिए देश का बीमारी फैल गई बा।
बीमारी कोरोना सुई लगवा दे है।
डॉक्टर बैठ के मनाई देत बा
हम्म।
बीमारी फैली कौन है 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 पास गया।
पैसा। हाँ। सबका गोड़ के करिहा के का पेट सुई लगाए पे।
हाँ। कोरोना के टाइम पे।
हाँ तब दो दो सुई भोकवाई दिहन तीन तीन सुई भोकवाई दिहन।
हम्म हम्म। चीज़ बताइए यहाँ, क्योंकि सारी हमारी बड़ी महिलाएं हैं यहाँ गांव की, मोदी जी या योगी जी कहते हैं कि हमने यहाँ पर सुरक्षा कानून व्यवस्था बहुत अच्छी कर दी, औरतों के लिए बहुत अब सुरक्षा हो गई है, कानून व्यवस्था, ऐसा हुआ है क्या?
का करे हैं कुछ नहीं करे हैं।
क्या किए हैं? कुछ नहीं किए।
नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं।
हाँ, स्थिति नहीं सुधरी। अच्छा।
का सुधरी बा महंगाई तो बा। लाइट बिजली मर महंगाई न करे हैं क्यों भर पावत बा क्यों नहीं भर पावत बा क्यों तरई कर देत हैं।
हम्म हम्म हम्म।
का महंग का सुत दिए हैं।
अच्छा अच्छा, तो बच्चा लोग को गांव में मिल रही है क्या सरकारी नौकरी?
कुछ नहीं एक लड़कियां नहीं पाए हैं।
नहीं कोई नहीं कोई नहीं पढ़ पढ़ घूम रहा है ना पढ़ पढ़ सब घूम रहा है लड़के का नौकर पर सब घूमते थे।
हम्म। नौकरी नहीं मिल रही।
पेपर देवाई देवाई सब नकल खराब कर डाइन।
हाँ, नकल भी हो गया इस बार पेपर में पुलिस वाला।
हाँ सब रद्द कराई।
अच्छा, आप क्या चाहते हो, मोदी जीते, अखिलेश जीते, कौन जीते?
आप चाहते हैं अखिलेश जीते।
आप चाहते हैं अखिलेश जी?
हाँ आ तो मोदी ऐसा फिट मशीन कर दिया कि अखिलेश को हम साइकिल में ना और मोदी को हम चलत जा रहा है।
हाँ हाँ। अच्छा, तो ईवीएम मशीन पर देखिए कितने लोगों को शक है ईवीएम मशीन पर गांव-गांव में। ईसी को इसका मजाक उड़ाने की जगह लोगों का ये भरोसा जीतने की बहुत ज़रूरत है। लोकतंत्र के लिए बहुत ज़रूरी है कि लोगों को उस यंत्र पर विश्वास हो जिस पर वो जाके अपना मत देते हैं। तो आप लोग क्या सब साइकिल वाले हैं?
हाँ साइकिल
हाँ,
हाँ आप लोग साइकिल वाले।
वाले।
साइकिल वाले हैं।
हाँ।
मोदी जी तो कहती हैं तो भाई बहनें मेरे साथ हैं सारे देश की,
नहीं सब साइकिल पे साइकिल।
सब साइकिल हैं।
अब देखिए हमारा बेटा है इतना पढ़े लिखे और घूम रहा है कौनो मोदी नौकरी नहीं दे रहा है।
क्या नाम है?
उधम सिंह यादव।
उधम सिंह यादव। क्या करते हैं?
अगले साल क्लास ट्वेल्व पास किए हैं। अब यस।
अरे क्लास ट्वेल्व पास हो गए हैं। क्या उम्र है अपनी?
हमारी उम्र उन्नीस साल है।
तो पहला बार वोट डालेंगे।
हाँ, पहली बार।
चलिए मुबारक हो। कहाँ डाल रहे हैं पहली बार वोट?
समाजवादी और कांग्रेस पर।
क्यों?
क्यों उनके सरकार में वैकेंसी भी आती है और हर एक समान देखा जाते हैं।
हम्म
और मोदी योगी की सरकार में जाति धर्म के नाम पर मतलब लड़ाई झगड़ा करा देते हैं, हर एक चीज़ दंगा उंगा होता है। और उनके सरकार में मतलब कि वैकेंसी भी आती रहती है, लोग जो पढ़ाई मेहनत करते हैं अपना नौकरी वोकरी भी पा जाते हैं।
हम्म।
और इनके सरकार में सिर्फ़
यहाँ सरकार में कुछ पिछले दस सालों में सरकारी नौकरियां लगी हैं?
जब से योगी आए तब से कुछ भी नहीं हुआ है, कुछ भी नहीं हुआ है।
हम्म।
सिर्फ वे सिर्फ कुछ नहीं किए हैं, बस सिर्फ राम मंदिर अकेले बनवा दिए हैं। वो भी अच्छा राम मंदिर बनवाएँ, एक भी गरीब आदमी वहाँ पर दिखा नहीं दिखा ना, सब अमीर ही आदमी दिखे। गरीब के लिए मोदी सरकार कुछ करते ही नहीं हैं, सिर्फ अमीर के लिए करते हैं और गरीब जनता
आपको उम्मीद है क्योंकि सरकार तो 400 पार 400 पार कह रही है, हो पाएगा 400?
ना ना ना, सौ प्लस हो जाए बहुत मुश्किल है।
100 प्लस हो जाए तो मतलब 400 हार हो जाएगा।
हार जाएंगे, आराम से हार जाएंगे। अगर ईवीएम में गड़बड़ी ना करेंगे वो हार जाएंगे ही, निश्चित है, हर बार वे हार जाएंगे अगर ईवीएम में।
अच्छा चलिए। हम्म हम्म। अच्छा ये बताइए, आप तो क्योंकि बारहवीं ख़त्म किए हैं, अभी कॉलेज करना चाह रहे हैं?
कॉलेज अगर अगर इनकी सरकार आएगी तो कॉलेज नहीं करेंगे, कमाएंगे। अगर समाजवादी सरकार आएंगी तो कॉलेज करेंगे।
क्यों आपको यकीन नहीं है कॉलेज जाने का कोई फ़ायदा है इनकी सरकार में?
इनकी अच्छा ये वैकेंसी जब से हमारे भैया लोग हैं, हमारे सीनियर लोग जो हैं, बहुत से पढ़ने में बहुत से मतलब तेज़ हैं। जब से इनकी सरकार आई वैकेंसी डाल रहे हैं, पेपर अच्छा जा रहा है, फिर बाद में पेपर रद्द हो जा रहा है।
अच्छा बच्चे, हाँ ये तो खैर पूरे यूपी में बहुत नाराज़गी है इसकी, जो पेपर इस बार लीक हुआ है और रद्द हुआ है।
हाँ, पेपर ही रद्द हो जा रहा है।
ये बताइए, यहाँ पूरे यूपी में आपके गांव से लोग आर्मी में जाते थे पहले, आर्मी की तैयारी कर...
हाँ, पहले बहुत लोग आर्मी में हुए हैं। जब से इनकी सरकार आई हमारे न पूरे रिलेशन में न हमारे पूरे गांव में कोई लोग नहीं मतलब नौकरी जॉब नौकरी पाया।
क्यों? अग्निवीर के चलते।
अग्निवीर के चक्कर, हाँ अग्नि और प्लस इनकी सरकार में वैकेंसी नहीं आता। अग्निवीर में हुआ था, कोई गांव में नहीं लेकिन हुआ है।
पूरी राजनीति हमारे जवानों के नाम पर होती है, लेकिन वहाँ पर उनको जो पर्क्स मिलते थे, जो नौकरी जब वो आर्मी में जाते थे, जो फ़ायदे मिलते थे एक सरकारी नौकरी के, वो छीन लिए गए हैं। लेकिन राजनीति फिर भी उन्हीं के नाम पर होती है। नमस्कार जी। जी दो मिनट बात हो जाएगी? चुनाव के बारे में बात कर रहे थे, रुझान जानना चाह रहे हैं।
हाँ साहब बात करिए।
यहाँ बैठ जाएं आपके साथ, है ना?
हाँ हाँ बैठिए बैठिए।
क्या नाम हुआ बाबूजी?
जमुना प्रसाद यादव।
जमुना जी क्या करते हैं?
दूध बेचते हैं।
दूध बेचते हैं, ग्वाले हैं।
हाँ।
तो ये बताइए, ये जो पूरा आवारा पशुओं की सब किसान शिकायत कर रहे हैं, जो नुकसान हुआ है, तो उससे ग्वालों को भी तो बहुत दिक्कत रही है।
हाँ हाँ साहब।
क्यों आप लोग को कितने नुकसान हुए?
सभी को नुकसान है।
क्योंकि किसान तो अपने नुकसान के बारे में बताते रहते हैं, आप लोगों का भी समझना बहुत ज़रूरी है।
ठंडी के सीजन में लोग रात में कछार बिता देते हैं।
हम्म। तो ये बताइए, दस साल फिर कैसे रहे हैं सरकार के, मोदी सरकार के? चुनाव आ रहे हैं।
इनको भगाएंगे हम लोग।
अच्छा, पिछली बार कहाँ वोट किए थे?
हाँ। हम लोग तो पिछली बार भी साइकिल पे वोट दिए थे।
तो क्या आप तो पिछली बार भी भगाने की कोशिश किए थे तो आ गए।
तो वो तो जब चींटी चढ़ते चढ़ते चढ़ जाएगी।
हाँ, तो इस बार घट जाएगी?
नहीं।
नहीं, उनका हम बात कर रहे हैं, भाजपा की।
नहीं नहीं, अब की बार घट जाएगी उनका वो।
भाजपा की घटेगी, चार सौ पर नहीं हो रहा।
हाँ। दो सौ पर मुश्किल है उनको।
अच्छा, ठीक है। ये नाराज़गी किसानों की हमने पूरे यूपी में हम जो घूमते आ रहे हैं, बहुत किसानों की नाराज़गी है आवारा पशु के चलते। जी साहब, क्या नाम हुआ आपका?
जी, सुभाष प्रजापति।
क्या करते हैं सुभाष प्रजापति?
बेरोजगार टहल रहे हैं।
क्यों दो करोड़ नौकरियां दे रहे थे मोदी जी साल की, आपको नहीं मिली?
ज़मीन पे दो हज़ार भी नहीं है।
अच्छा सर।
हम्म, अभी हाल ही में पेपर लीक का मामला देखें, कांस्टेबल का पेपर देखिए।
हम्म कांस्टेबल का साठ हज़ार बच्चे, साठ हज़ार वैकेंसी निकली।
साठ लाख।
नहीं नहीं, हम कह रहे हैं साठ हज़ार वैकेंसी निकली थी उनहत्तर हज़ार के करीब, वो भी कैंसिल हो गया, बहुत दिक्कत हुई।
हाँ जी जी। हाँ, कैंसिल हो गया।
आप दिए थे पेपर?
जी जी, लास्ट अटेम्प्ट था, ओवर ड्यू हो गए।
हम्म अब एज निकल गई।
बिल्कुल, अब कोई मामला ही नहीं रह गया।
बहुत दिक्कत है बहुत लोगों को। तो कितना गांव में लोगों को सरकारी नौकरियां लग रही हैं?
जी, है ही नहीं है कोई रोज़गार। आप देख रहे हैं कोई रोज़गार ज़मीन पे दिखाई पड़ रहा है?
हम्म
ये बताइए, मुश्किल से तो एक दो आई और वो भी पेपर लीक हो जा रहा है।
हम्म कितना पढ़े हैं आप?
अब ग्रेजुएशन है। जी।
ग्रेजुएशन है, तो और कहीं प्राइवेट के लिए खोजे हैं कुछ?
जी, प्राइवेट के लिए अब क्या वही काम करना पड़ेगा, प्राइवेट के लिए कहीं जाना पड़ेगा। यहाँ प्राइवेट क्या कोई कंपनी तो है नहीं, वैसे कोई रोज़गार करना पड़ेगा, कहीं जाना पड़ेगा वही।
हम्म। एक समय था जब इलाहाबाद मैन्युफैक्चरिंग हब था, बहुत बड़ी बड़ी यहाँ पर टेक्सटाइल मिलें होती थी, बहुत सारी बंद हो गई हैं।
जी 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 जी, दोनों एरियाज में है।
तो अब क्या वो उस तरह की नौकरियां मिलती हैं मिलों में? अब तो बहुत ही कम बची हैं।
है ही नहीं है, मिल बंद पड़ी हैं, पूरे कारखाने बंद पड़े हैं, कहाँ से रोज़गार का कोई अवसर ही नहीं है।
हम्म तो बच्चा लोग कहाँ प्राइवेट नौकरी करने के इलाहाबाद से बाहर जाते हैं, मिल जाती है ज़िले में?
यहीं सब सब यहाँ से बाहर जाते हैं, सब महाराष्ट्र हैं, दिल्ली हैं, सब ज़्यादा करके लोग यहाँ से सब पलायन किए हुए हैं, सब महाराष्ट्र या दिल्ली या तो इधर पुणे, सब इधर ही साइड हैं।
अच्छा। हम्म हम लोग पश्चिम uttarpardesh से हैं। पलायन शब्द पश्चिम uttarpardesh को भी, उसको भी कैसे सांप्रदायिकरण किया गया था कैराना शहर कस्बे को उठा उठा के।
जी।
और दुख है क्योंकि पलायन का असली कारण यहाँ पर ये बता रहे हैं, और यही है असली कारण पलायन का। कुछ हिंदू मुस्लिम नहीं होता है पलायन, लेकिन उसका भी सांप्रदायिकरण किया गया था।
नहीं, कुछ कुछ नहीं होता है, यही होता है जब रोज़गार नहीं मिलेगा तो यहाँ से अपना बोरिया बिस्तर फिट करके, बैग पैक करके, कपड़ा पैक करके निकलना पड़ता है रोज़गार के लिए।
हम्म, निकलना पड़ता है।
यही है, यही पलायन है और क्या।
आइए कुछ और बाबूजी, कुछ बाबूजी भी बैठे हैं।
जी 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 जी।
पिछली बार कहाँ वोट किए थे?
जी, पिछली बार इन्हीं को किए थे, पिछली बार उसके पिछली बार भी इन्हीं को किए थे।
चाहिए बता। इन्हीं को, मतलब बीजेपी को किए थे?
जी, बीजेपी को, लेकिन बट अब हाँ, बट अब नहीं करना है, क्योंकि देख लिया कोई अवसर ही नहीं है, कोई अवसर नहीं है, कोई किसी प्रकार का ज़मीन पे किसी प्रकार का फ़ायदा दिखाई नहीं पड़ रहा है, इसलिए अब झंडा बैनर सब टांग लिए हैं।
नहीं करना। हम्म हाँ। अच्छा, आप साइकिल तो पिछली बार भगवा वाला पहने थे।
जी जी हाँ हाँ, बिल्कुल एकदम भगवामय थे, दस साल भगवामय थे, लेकिन देख लिए भगवामय होने से भी कोई प्रॉफिट नहीं।
अच्छा चलिए, भगवा हटा के इस बार साइकिल वाला ये लेकर चले हैं अपने साथ गमछा।
जी जी, साइकिल वाला जी जी।
चलिए, नमस्ते बाबूजी, बात होगी? क्या नाम हुआ आपका? हाँ जी, क्या नाम?
शिवचरण।
शिवचरण जी, क्या करते हैं आप?
का करें, ये मटिया धुरिया काम करते हैं और का करा।
अच्छा, मजदूरी कर रहे हैं।
और का हियाँ है। हाँ।
कैसे रहे हैं दस साल इस सरकार में मजदूरों के लिए?
इस सरकार में का मिलता है वो माटी होगा।
हाँ, वो तो कह रहे हैं कि हम गल्ला दे रहे हैं सबको पाँच किलो।
गल्ला से कितना उपाय नहीं।
हाँ।
गल्ला देते हैं तबाह कर पब्लिक के मार डालें।
हम्म, कहाँ वोट कर रहे हैं इस बार?
और तो जहाँ पड़ेगा उसा अखिलेश के वोट परी।
अखिलेश को वोट पड़ी।
हाँ।
पिछली बार कहाँ दिए थे? अगली बार
हम तो नहीं दिया।
आप हर बार साइकिल पर ही देते हैं।
हाँ।
ठीक है, ठीक। चलिए साहब, आपने ये लाल गमछा पहना हुआ है, किसी कारण से ही पहना है?
लाल गमछा कहाँ दिक्कत है, अब लाल गमछा पहचानना ही है वह।
<laughs> नहीं, पहचान है, राजनीतिक पहचान है।
हाँ। भाई चाहे जो समझें आप।
अच्छा, कहाँ वोट कर रहे हैं?
वोट तो पहली बार किए थे मोदी के वोट, जब कहे कहे रहे कि एक लाख पाँच पंद्रह लाख देंगे और ये ये करेंगे, कुछ करबे न भए, दूसरी बार से अखिलेश के देने लगे।
अच्छा। हम्म। मोदी को चौदह में दिए थे आप मतलब?
हाँ हाँ, चौदह में जिताए थे।
हाँ, जिताए थे।
और क्या।
क्या नाम हुआ आपका?
हमारा नाम मुन्नी लाल यादव।
हाँ जी। यादव समाज से भी लोग गए थे मतलब मोदी जी पर?
और कसम भाई पहले दे दिया, जिता के देख लिया तो बंद कर दिया।
हाँ हाँ। वो तो कहते हैं मुझसे बड़ा ओबीसी कोई है ही नहीं, आप ओबीसी समाज भरोसा नहीं कर रहे उन पर।
तो कहाँ भाई, जितना कहन उतना गहन नहीं, तो बंद कर दिया उसी से।
ठीक है, तो बंद कर दिए अब। जी बाबूजी, भाई साहब क्या नाम हुआ?
जगदीश प्रसाद यादव।
जगदीश जी क्या करते हैं?
ऐसे बस समाज में टहलना, दूध का कारोबार है।
दूध का कारोबार है। ये जो कटान पर जो इतनी सारी रोक लगा दी है योगी जी ने, आप लोगों को कितनी दिक्कत हो रही है उससे?
दिक्कत तो भुखमरी ला के ला दिए।
अच्छा, धंधा कितना डाउन हुआ है?
हाँ, बहुत डाउन है।
हम्म।
बस संघर्ष करके खड़े रहो ताकि जीवन बीतता रहे, इसे छोड़ करोगे क्या।
आवास योजना में घर मिले हैं यहाँ गांव में लोगों को?
अभी तो ज़्यादा नहीं मिले।
नहीं मिले। गल्ला मिल रहा है
हाँ, गल्ला वही डबल डबल करके वोटिंग करके फिर शून्य खाते पे चले जाओ। वही पुराने जो अखिलेश कर रहे थे वही कर रहे थे। बार बार तो वोटिंग किए, मगर अब की बार वोटिंग करने का इरादा नहीं बन रहा है।
ना? वोट ही नहीं करेंगे आप?
नहीं नहीं, भाजपा को नहीं वोट करेंगे।
पिछली बार भाजपा को दिए थे?
दिए थे।
तो बताइए, लोग तो कहते हैं यादव समाज काफ़ी कटा, मतलब हाँ, ये साई साहब भी किए, आप भी किए मोदी को, आप उन्नीस में भी दिए दो बार, तो
हाँ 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 हाँ, दो बार दिए। अब की बार नहीं देने का इरादा है, क्योंकि महंगाई महंगाई झगड़े विवाद यही सब कर रहे हैं नाटक, विकास का कोई काम नहीं कर रहे हैं।
घर वापसी हो गई आपकी मतलब?
हाँ।
हम अभी प्रयापार गांव में हैं। मुख्य रूप से यहाँ यादव समाज के लोग हैं। बाहर दुकान पर भी लोगों से बात हुई थी, फिर गांव के अंदर महिलाओं से भी, नौजवानों से भी, बुज़ुर्गों से भी। यादव के अलावा भी कुछ जातियों के लोग थे, बट मुख्य रूप से यहाँ यादव के ही, यादव समाज के ही लोग थे।
अ, पहले भी ज़्यादातर लोग अखिलेश के साथ रहे थे, लेकिन ये बात सच है कि 14 और 19 में कुछ इसमें हमने बदलाव देखा था। अभी सुना भी, जैसे कुछ लोग 15 लाख के वायदे से या बाकी किसी वायदे से प्रभावित होकर मोदी जी की तरफ गए थे 14 और 19 में, लेकिन अब लग रहा है कि लगभग वही वोट वापस एक तरफा फिर से साइकिल के पीछे हो गया है। नतीजे क्या होते हैं ये तो खैर हमको 4 जून को ही पता चलेगा। तब तक आप CCA के साथ, उसके बाद भी CCA के साथ जुड़े रहें। धन्यवाद।